हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल OnNetJharkhand पे। तो दोस्तों, 7th JPSC की एक लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है। इसमें एग्जाम पैटर्न को लेकर कुछ चेंजेस किए गए हैं। तो यहाँ पे हम लोग इस वीडियो के माध्यम से डिटेल्स में देखने वाले हैं कि एग्जाम पैटर्न में क्या-क्या चेंजेस की गई है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। शुरुआत करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। इसके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आपको हमारा लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिल सके। तो चलिए हम लोग देखते हैं क्या बदलाव किए गए हैं। Jharkhand लोक सेवा आयोग यानी JPSC ने सिविल सेवा परीक्षा पैटर्न में बदलाव किया है। सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा यानी PT अब दोनों प्रश्न पत्रों के कुल योग पर कोटिवार पास मार्क्स की गणना होगी। यानी जनरल कैटेगरी के अभ्यर्थियों को अब PT के दो पेपर प्रत्येक 200 अंक की परीक्षा में कुल मिलाकर 40% क्वालिफाइंग मार्क्स लाने होंगे। प्रत्येक प्रश्न पत्र में 40% क्वालिफाइंग मार्क्स लाना अनिवार्य था। इसी तरह मुख्य परीक्षा में प्रश्न पत्र 3, 4, 5 और 6 प्रत्येक 200 अंक यानी कुल 800 अंक के होंगे। वहीं द्वितीय प्रश्न पत्र भाषा विषय 150 अंक का होगा। इसमें कुल 17 भाषाओं को शामिल किया गया है। इस तरह मुख्य परीक्षा यानी मेंस कुल 950 अंकों, 800 अंक व 150 अंक की होगी। यानी 150 अंक जो होगा द्वितीय प्रश्न पत्र भाषा विषय का 150 अंक का एग्जाम होगा। इंटरव्यू 100 अंकों का और प्रथम पत्र के हिंदी व अंग्रेजी भाषा की परीक्षा 100 अंकों की होगी। हिंदी अंग्रेजी भाषा में क्वालिफाई करने के लिए कम से कम 30 अंक लाना अनिवार्य होगा। हालांकि इसका अंक अब मेरिट लिस्ट निर्धारण में नहीं जुड़ेगा। यानी मुख्य परीक्षा में कुल 1050 अंक के आधार पर ही अनारक्षित यानी जनरल कैटेगरी के जो मेरिट लिस्ट तैयार होगी 1050 अंक के आधार पर ही होगी। नेक्स्ट अपडेट हम लोग देखते हैं। पिछली परीक्षा में पूरे 1150 अंक पर मेरिट लिस्ट तैयार की गई थी। मुख्य परीक्षा में भी 5 पेपर के कुल पूर्णांक पर न्यूनतम अर्हतांक कुल योग पर ही लागू होगा। चलिए अब हम लोग देखते हैं मुख्य परीक्षा की मेरिट लिस्ट 2.5 गुना के आधार पर बनेगी। PT का रिजल्ट रिक्ति के 15 गुना के आधार पर बनेगा, लेकिन मुख्य परीक्षा की मेरिट लिस्ट 2.5 गुना के आधार पर बनेगी। इसके बाद इंटरव्यू का आयोजन किया जाएगा। तो ये है प्रोसीजर सिलेक्शन का। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर हम लोग देखते हैं। PT में दोनों पेपर मिलाकर 40% क्वालिफाइंग मार्क्स लाना होगा। एस सी एस टी महिला के लिए क्वालिफाइंग मार्क्स 32% यानी 32% का होगा। इससे रिलेटेड क्या अपडेट है देखते हैं हम लोग यहाँ पे। PT व मुख्य परीक्षा के लिए नए रेगुलेशन के मुताबिक तय किए गए क्वालिफाइंग मार्क्स के तहत अनारक्षित के लिए 40% हैं, जबकि एस सी एस टी महिला के लिए 32%, बी सी वन के लिए 34%, बी सी टू के लिए 36.5%, आदिम जनजाति के लिए 30% और ई डब्ल्यू एस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन कैटेगरी के लिए 40% अंक निर्धारित हैं। इस बार की व्यवस्था के तहत अब पेपर वाइज मार्क्स लाना अनिवार्य नहीं होगा। ये इंपॉर्टेंट है।
पहले पेपर वाइज मार्क्स लाना अनिवार्य था, इस बार की जो चेंजेस की गई है एग्जाम पैटर्न को लेकर, इसमें बताई गई है कि पेपर वाइज क्वालिफाइंग मार्क्स लाना अनिवार्य नहीं होगा। किसी अभ्यर्थी को किसी पेपर में अगर न्यूनतम अर्हतांक से कम अंक आते हैं, लेकिन दोनों पत्र मिलाकर अगर वे न्यूनतम अर्हतांक अंक ले आते हैं तो वह अभ्यर्थी क्वालिफाई माना जाएगा। अभ्यर्थी मेरिट लिस्ट से हटा तो रिजर्व कैटेगरी का नहीं रहेगा पद। इसके तहत यहाँ पे बताई गई है कि नियमानुसार अब अगर किसी रिजर्व कैटेगरी के अभ्यर्थी का चयन प्राप्तांक के आधार पर अनारक्षित मेरिट लिस्ट में होता है तो वह अभ्यर्थी वापस रिजर्व कैटेगरी में चुने गए मनपसंद पद पर प्राप्त करने का हकदार होंगे। इसके लिए वह अनारक्षित मेरिट लिस्ट से हट जाएंगे। नियमानुसार अभ्यर्थी के अनारक्षित मेरिट लिस्ट से हटने के बाद उक्त पद रिजर्व कैटेगरी का ही नहीं रहेगा, बल्कि मेरिट लिस्ट को संशोधित कर उसमें अन्य योग्य अभ्यर्थी को शामिल किया जा सकेगा। तो ये थी JPSC की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ यह अपडेट आपको समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको जो भी न्यू अपडेट्स आएंगे उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाया करेगी। वीडियो की पीडीएफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर पाएंगे। सारी वीडियो की पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दी जाती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।